नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि UPRVUNL TG2 electrician fitter की जो भी एग्ज़ाम हुआ था, आज हम लोग उसके रिजल्ट के बारे में बात करेंगे कि इसका रिजल्ट जो है कब तक आ सकता है और आपको कब तक देखने को मिल सकता है, कितना टाइम लग सकता है रिजल्ट को आने में, या फिर बात की जाए तो डीवी से लेकर ज्वाइनिंग तक कितना टाइम लग सकता है। इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करने वाले हैं। और आप सभी से मैं कहना चाहूँगा डिस्कस करने से पहले, अगर आप लोग एएलपी टेक्नीशियन या बिहार स्टेट पावर होल्डिंग की तैयारी चाहते हैं तो आप लोग जो है हमारे यहाँ पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो जीरो लेवल से तैयारी कराई जा रही है। ज्वाइन कैसे करना है, ऐप का लिंक हमारा जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप जो है ऐप को डाउनलोड करिए, उसके बाद आप वहाँ पे जो है ज्वाइन कर सकते हैं। फ्रेंड वहाँ पे ज्वाइन करने से आपको ये होगा, फ्री में टेस्ट मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा, लाइव रिकॉर्डेड सभी क्लासेस भी आपको देखने को मिल जाएंगी, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं आप सभी से डिस्कस करना चाहता हूँ कि जो हमारा UPRVUNL का जो रिजल्ट है फ्रेंड, वो अप्रैल में आने के चांसेस हैं। जैसा कि फ्रेंड अभी तक RVUNL का जो भी शेड्यूल रहा है एग्ज़ाम को लेकर कि वो जो है एग्ज़ाम कराने के बाद तीन से चार महीने या पाँच पाँच महीने भी टाइम लग जाता है रिजल्ट को जारी करने में, तो आपका जो है अप्रैल के महीने में रिजल्ट जारी हो सकता है। उसके पहले बहुत ही कम चांसेस हैं आपका रिजल्ट जारी करने में। उसके बाद फ्रेंड आपका डीवी होगा, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बोला जाता है डीवी, उसका होगा। उसके बाद फिर आपका जो है फाइनल, फिर आपकी जो है लिस्ट निकाली जाएगी। जैसे कि फ्रेंड अगर फिटर में ले लिया जाए तो 58 सीटें हैं, तो इसमें कम से कम जो है बात की जाए तो जो बच्चे क्वालिफाई करेगा वो कम से कम मान चलिएगा अठहत्तर या फिर आप कह सकते हैं अस्सी के समथिंग जो है बच्चे क्वालिफाई करेगा। उसके बाद जो है इसमें फ्रेंड वो क्या करेगा, वो जो है फाइनल मतलब ज्वाइनिंग निकालेगा, जो फाइनल रिजल्ट निकालेगा, उसके बाद फिर आप लोग की ज्वाइनिंग कराएगा। तो ऐसे में अगर देखा जाए फ्रेंड तो वो कहीं ना कहीं जो है आप लोग का टाइम करीब अगर देखा जाए तो सात से आठ महीने लग सकते हैं आपके फाइनल ज्वाइनिंग को लेकर। तो फ्रेंड मैं आप सभी से कहना चाहूँगा फ्रेंड कि यही एक अपडेट है कि आप लोग का जो रिजल्ट है वो अप्रैल के लास्ट में आने के चांसेस हैं, इसके पहले बहुत ही कम चांसेस हैं आपका रिजल्ट आने में। बाकी फ्रेंड मैं आप सभी से कहना चाहूँगा चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले समय में हर एक अपडेट आपको मिल सके। और फ्रेंड आप लोग इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि और भी बच्चे इस चैनल से जुड़ सकें। और फ्रेंड अंत में आप सभी से मैं कहना चाहूँगा, अगर आप लोग जो है एएलपी टेक्नीशियन या Bihar state power holding company की तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे हमारा ऐप दिया गया है, ऐप का लिंक आप लोग डाउनलोड जरूर करिएगा। वहाँ से आपको जो भी आप क्लासेस लेकर स्टडी मटेरियल जो भी आप चाहते हैं वहाँ पे सब मिल सकता है। So thanks for watching and bye bye.